लाठी में राजे पक्षी गोडावन के वासस्थान और व्यवहार पर डॉक्टर सुमित डूक्या और इस्थानी वन्यजीव प्रेमी राधिशाम पेमानी धूलिया ने चार दिन के सर्वे के लिए राश्टी मरूध्यान गोडावन शित्र में भ्रमन किया और वहां के स्थानी समुदाय के लोगों से भी मिले और संरक्षन में राजे सरकार के प्रयासों का समर्थन किया डॉक्टर सुमित डूक्या ने बताया के अंतराश्टी इस्तर पर IUCN की अतिसंकट ग्रस्त सूची मिदर्ज गोडावन अब सिर्फ जेसल में शेत्र में ही प्रजनन करते है और ये रित्व इनके प्रजनन की है सरकार द्वारा चलाई जा रही प्रोजेक्ट गोडावन में इस बात का पूरा ध्यान रखा गया है और इस प्रणे रित्व में इनके इलाके में मानव मात्र का प्रवेश ही वर्जित है इसलिए दूर्भीन से बहुत दूर से इनके वैभार को देखा जा सकता है स्थानिव अन्यजीव प्रेमीर आधिशम पैमानी और धोलिया खेतोलाई शेत्र के लोग भी खेतोलाई धोलिया श्री भादरिया रायक के औरन शेत्र में गोडावन सर्वे में शामिल रहे मैं डॉक्टर समी टोकिया इंदरपस्त विसेव जाले दिल्ली और इस्पामिय समुदाई विसेश के लोगों के साथ मिलके पश्चिम राजस्तान में पिछले चार-पन साल से गडावन सरंशन पे कारे कर रहा हूं इसे के साथ फिलार राजस्तान समाचार में इतना ही और तमाम खबरों के लिए देखते रहे डीपी के न्यूस नमस्कार आजस्तान में चार राजस्तान में एक टार राजस्तान में पेरा के लिए रहा हूं